हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं अभिषेक देवांगन। इस वीडियो में जिस विषय पर हम डिस्कस करने वाले हैं, जिस विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं, वह विषय है वर्णमाला, जो हिंदी भाषा से संबंधित एक टॉपिक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे वर्णमाला। वर्णमाला के अंतर्गत हम पढ़ेंगे कि वर्ण क्या है, फिर उसके बाद हम वर्णमाला को पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं वर्ण। वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते। भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। मतलब उस मूल ध्वनि को जिसको हम और नहीं तोड़ सकते। जैसे अगर मैं बात करूं कमल की, तो मैं कमल को क, म और ल में तोड़ सकता हूं। आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है कमल को मैंने क, म और ल में तोड़ा, लेकिन क को मैं और तोड़ सकता हूं क्या? नहीं तोड़ सकता हूं। उसी प्रकार मैं म को तोड़ सकता हूं क्या? नहीं तोड़ सकता हूं। तो उस मूल ध्वनि को वर्ण कहेंगे जिसके हम खंड या टुकड़े नहीं नहीं कर सकते। अर्थात क, म, ल या ख, ग, प, व, ये सभी क्या हैं? वर्ण हैं। क्लियर है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं। तो वर्णों से मिलकर क्या बनता है? शब्द बनता है। जैसे क, म और ल से मैंने क्या बनाया? शब्द बनाया। शब्दों से मिलकर क्या बनेगा? वाक्य बनेगा। और वाक्य से मिलकर क्या बनेगी? भाषा बनेगी। इस प्रकार से भाषा की सबसे छोटी इकाई देखिए क्या है? वर्ण है। क्लियर है? भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होगी? वर्ण होगी। तो इसमें आपको कहीं भी कहीं पर भी कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे छोटी इकाई को वर्ण कहते हैं और वर्णों से मिलकर बनता है शब्द, शब्द से मिलकर बनता है वाक्य और वाक्य से मिलकर बनता है भाषा। क्लियर है? एक एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया था कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्यान रखिएगा वर्ण है, ध्वनि नहीं है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं वर्णमाला। वर्णों के व्यवस्थित क्रम को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी में कुल बावन वर्ण हैं, जिसमें तेरह स्वर, तैंतीस व्यंजन, चार संयुक्त व्यंजन और दो उत्क्षिप्त व्यंजन हैं। क्लियर है? इस प्रकार से वर्णमाला में वर्णों को बांटा गया है, जिसमें तेरह स्वर हैं, तैंतीस व्यंजन हैं, चार संयुक्त व्यंजन हैं और दो उत्क्षिप्त व्यंजन। इसी प्रकार सीरीज में आपको याद रखना है। यहाँ इस सभी पॉइंट से क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्लियर है? स्वरों को देखते हैं सबसे पहले। अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। इस प्रकार से कुल 11 स्वर हैं। ध्यान रखिएगा, अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि स्वरों की संख्या कितनी है तो आपको आंसर लेना है 11, ना कि 13। क्लियर है? जो दो आपके वर्ण बच गए हैं अम और आहा, उसे अयोगवाह वर्ण के रूप में जाना जाता है। इसे अलग से क्वेश्चन पूछा गया है इसके बारे में भी कि अयोगवाह वर्ण कौन कौन से हैं। तो अम और आहा को अयोगवाह वर्ण कहा गया है और स्वरों की जो मूल स्वरों की संख्या है या स्वरों की संख्या है वो कितनी है? ग्यारह है, ध्यान रखिएगा। क्लियर है? व्यंजन, व्यंजन भी कुछ पार्ट में या कुछ भागों में बटा हुआ है, जिसमें है स्पर्श व्यंजन, जिनकी संख्या है 25। स्पर्श अर्थात हम जब इन वर्णों को बोलते हैं तो हमारे मुख के अंदर कुछ पार्ट हैं या कुछ भाग हैं वो आपस में एक दूसरे से स्पर्श करते हैं, इसलिए इनका नाम स्पर्श व्यंजन रखा गया है। तो इसको आपको एक कोड के माध्यम से भी आप याद रख सकते हैं, कचट तप। कचट तप दो तीन बार आप बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा कचट तप। ये अपने अपने वर्ग के पहले पहले वर्ण हैं, जैसे क वर्ग हो गया, च वर्ग हो गया, ट वर्ग हो गया, त वर्ग हो गया और प वर्ग हो गया। क्लियर है? अब इनको याद कैसे रखना है, एकदम आसान आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगा, एक बार में आपको याद हो जाएगा। सबसे पहले आपको कचट तप याद रखना है। अब क के लिए आपको, अगर आप मोबाइल में टाइपिंग करते हैं, है ना, तो मोबाइल में अगर आपको हिंदी टाइपिंग भी करना है तो भी आप इंग्लिश कीबोर्ड यूज करते हैं। क्लियर है? अगर आपको क लिखना है तो क लिखने के लिए आप इंग्लिश कीबोर्ड में क्या टाइप करते हैं, के टाइप करते हैं। और उस अगर के में मैं एच जोड़ दूंगा तो क्या बन जाएगा, ख बन जाएगा। बस वही आपको एच लगाते चलना है। जैसे क वर्ग में अगर मैं बात करूं क, क में अगर मैंने एच जोड़ दिया तो बन गया क्या, ख। इसके बाद ग, और ग में अगर मैंने एच लगा दिया तो क्या बन गया, घ। तो क ख ग घ अंगा। इस प्रकार से क वर्ग के पांच वर्णों को आपको याद रखना है। क्वेश्चन यहां से ऐसा भी पूछ सकता है कि क वर्ग का तीसरा व्यंजन, तीसरा वर्ण कौन सा है, क वर्ग का अंतिम वर्ण कौन सा है। तो क्वेश्चन कैसे भी पूछा जाएगा अगर आपको कचट तप याद है और आपने उसमें एच जोड़ना, अगर एच जोड़ना आपको आ गया तो आपको ये 25 स्पर्श व्यंजन आसानी से याद हो जाएंगे। अगर मैं उसी प्रकार च की बात करूं तो च के लिए हम क्या टाइप करते हैं, सी एच, और अगर मैं सी एच एच कर दूं तो क्या बन जाता है, छ बन जाता है। देखिए यहां से च छ। उसी प्रकार ज के लिए हम जे यूज करते हैं और एच लगा दूंगा तो झ, ज छ ज झ ई। क्लियर है? तो इस प्रकार से आपको एच लगाते चलना है और काफी आसानी से आपके ये 25 स्पर्श व्यंजन आपको याद भी हो जाएंगे। उसी प्रकार से मैं ट की बात करूं तो ट ठ ड ढ अणा, त, थ, द, ध, न और प वर्ग में प, फ, ब, भ, म। क्लियर है? इस प्रकार से इन 25 स्पर्श व्यंजनों को आपको याद रखना है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे, आगे जाके हम अल्प प्राण, महाप्राण पढ़ेंगे, सघोष ध्वनि, अघोष ध्वनि पढ़ेंगे, वो इसी 25 स्पर्श व्यंजन पर आधारित है। इस प्रकार से पहला वर्ण, तीसरा वर्ण, इस प्रकार से वहां पर हम उसको डिटेल में पढ़ेंगे। क्लियर है? तो कचट तप आपको कोडवर्ड याद रखना है और बस उसके प्रारंभिक वर्ण जो है उसमें आपको एच लगाते चलना है। इसके बाद देखते हैं अंतःस्थ व्यंजन जिनकी संख्या है चार। इसको भी कई सारे एग्जाम में पूछा गया है, अंतःस्थ व्यंजन निम्न में से कौन से हैं या निम्न में से कौन सा नहीं है, ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो इनकी भी संख्या है चार, य, र, ल और व। इसी प्रकार से अगर उष्म व्यंजन की बात करें तो उष्म व्यंजन की भी संख्या है चार, च, स, स और ह। यहां से भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि उष्म व्यंजन कौन से हैं कौन से नहीं है। तो आपको अगर ये अंतःस्थ व्यंजन, उष्म व्यंजन, स्पर्श व्यंजन अच्छे से याद है तो आप क्वेश्चन कैसे ही पूछे आसानी से आंसर ले सकते हैं। इसी प्रकार अगर मैं संयुक्त व्यंजन की बात करूं तो संयुक्त व्यंजन की संख्या है चार और संयुक्त व्यंजन कौन कौन से, तो छ, त्र, य और स्र, ये चार संयुक्त व्यंजन हैं। और संयुक्त व्यंजन नाम कैसे पड़ा है? संयुक्त का अर्थ मन, संयुक्त का अर्थ क्या होता है? संयुक्त मतलब मिला हुआ। क्लियर है? तो जो छ है वो दो वर्णों से मिलकर बना है और यह मिलकर बना है क और स से। ध्यान रखें कि पहले वाले वर्ण में हलंत है। क्लियर है? अगर त्र की मैं बात करूं तो त्र मिलके बना है त और र से, य मिलके बना है ज और य से, और स्र मिलके बना है स और र से। ये जो छ वाला जो वर्ण है इसको पूछा गया कि किन दो वर्णों से मिलकर बना है। क्लियर है? तो आपको चारों वर्णों को याद रखना है, चारों वर्ण किन से मिलकर बना है ये भी आपको याद रखना है। और संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो चार। इसी प्रकार से उत्क्षिप्त व्यंजनों की मैं बात करूं तो उत्क्षिप्त व्यंजनों की संख्या कितनी है? दो है, अड़ा और अढ़ा। क्लियर है? ढ अलग है और अढ़ा अलग है, है ना। अगर मैं बात करूं ढक्कन तो ढक्कन में ढ लगेगा, और अगर मैं बात करूं पढ़ाई तो पढ़ाई में ये अढ़ा लगेगा। कंफ्यूज नहीं होना है आपको, है ना। इस उत्क्षिप्त व्यंजन को द्विगुण ध्यातव्य व्यंजन भी कहा जाता है। द्विगुण व्यंजन के नाम से इस क्वेश्चन को पूछा गया है एक बार कि द्विगुण व्यंजन कौन से हैं, निम्न में से द्विगुण व्यंजन कौन से हैं। ऑप्शन में अड़ा और अढ़ा दोनों था एक ही ऑप्शन में, तो वही आपको आंसर लेना था। तो इस प्रकार से इन बावन वर्णों को हमको याद रखना है। तेरह स्वर है जो दो पार्ट में डिवाइड है, ग्यारह स्वर और दो अयोगवाह वर्ण है।
इसके बाद व्यंजन की मैं बात करूं तो व्यंजन में व्यंजन भी तीन अलग अलग भागों में बटा हुआ है। स्पर्श व्यंजन जिनकी संख्या है 25, अंतःस्थ व्यंजन जिनकी संख्या है चार, उष्म व्यंजन जिनकी संख्या है चार और संयुक्त व्यंजन इनकी भी संख्या है चार और उत्क्षिप्त व्यंजन इनकी संख्या है दो। क्लियर है? इस प्रकार से इनका टोटल आप करेंगे तो टोटल बावन वर्ण हिंदी में है और वो किस प्रकार से डिवाइड है ये हमने अभी पढ़ा। इसके बाद वर्णों के भेद, वर्णों के भेद की अगर मैं बात करूं तो वर्णों के भेद दो होते हैं, स्वर और व्यंजन। ये स्वर क्या है और व्यंजन क्या है, इन दोनों में अंतर क्या है, इस पर हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर मैं स्वर की बात करूं तो स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्ण, अर्थात ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण के लिए अन्य वर्णों की आवश्यकता नहीं होती है, स्वर कहलाते हैं। जैसे अ, आ, ई, ई, उ, उ, जो हम ग्यारह स्वर जो पढ़े हैं वो सभी स्वर में आएंगे। ये व्यंजन से अलग कैसे हैं मैं आपको आगे की स्लाइड में बताऊंगा। जब व्यंजन हम पढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड में, तीन चार स्लाइड के बाद, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि स्वर और व्यंजन में अंतर क्या है। स्वर के प्रकार, तो स्वर के प्रकार मूल या ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर, ये दो प्रकार हैं स्वर के। मूल स्वर कौन कौन से, तो मूल स्वर हैं अ, ई, उ और री, और इनकी संख्या कितनी है, चार। ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछा गया है कि मूल स्वरों की संख्या कितनी है। क्लियर है? तो मूल स्वरों की संख्या है चार, और ये मूल स्वर कौन कौन से हैं, अ, ई, उ और री। क्लियर है? उसी प्रकार से अगर मैं दीर्घ स्वर की बात करूं तो जो मूल स्वर के बाद बच गए स्वर हैं वो सभी किसमें आ जाएंगे, दीर्घ स्वर में आ जाएंगे। आ, ई, उ, ए, ओ, ये सभी किसमें आ जाएंगे, दीर्घ स्वर में आ जाएंगे। तो स्वर के प्रकार में आपको याद रखना है मूल स्वर और दीर्घ स्वर। इसके बाद जीभ के प्रयोग के आधार पर भी स्वरों को बांटा गया है, मुख द्वार खुलने के आधार भी स्वरों को बांटा गया है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार आए हुए हैं, इसलिए इस टॉपिक को या इस स्लाइड को हम पढ़ रहे हैं। स्वरों की अगर हम बात करूं तो अग्र स्वर कहा गया है ई, ई और ए, ए को, मध्य स्वर कहा गया है अ को, और पश्च स्वर कहा गया है आ, उ, उ, ओ और औ को। क्लियर है? उसी प्रकार अगर मैं बात करूं मुख्य द्वार खुलने के आधार पर तो विवृत स्वर आ है, अर्ध विवृत स्वर है अ, ए और औ। ये आपको डायरेक्ट रटना पड़ेगा, ये फैक्ट क्वेश्चन है ना, फैक्ट तथ्य है, सीधा आपको रटना ही है। अर्ध संवृत है ए और ओ, और संवृत स्वर है ई, ई, उ और उ। क्लियर है? इस प्रकार से आपको स्वरों के इस प्रकार को भी याद रखना है। क्वेश्चन ऐसा पूछ सकता है कि जो अ है वो कौन से प्रकार का स्वर है, ऐसा क्वेश्चन पूछा भी गया है। ऑप्शन में दे देगा अग्र स्वर, मध्य स्वर या पश्च स्वर। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए एग्जाम में, आगे भी पूछे जा सकते हैं, तो इनको आपको याद रखना है।
इसके बाद हवा के नाक व मुख से निकलने के आधार पर भी स्वर के प्रकार हैं, और ये प्रकार हैं अनुनासिक स्वर और निर्नुनासिक स्वर। क्लियर है? बेसिक अगर मैं सिंपल आपको बताऊं तो अनुनासिक स्वर मतलब जिनको, जिन शब्द को बोलने से या जिन वर्णों को बोलने से हमारे मुख और नाक से वायु निकलती है, मतलब नाक पर जोर दे के हम अगर किसी शब्द को बोलते हैं या किसी वर्ण को बोलते हैं तो वो अनुनासिक स्वर कहलाएगा। और जिन स्वरों के उच्चारण में हमको सिर्फ और सिर्फ मुंह की आवश्यकता होती है या वायु केवल मुंह से निकलती है वो निर्नुनासिक स्वर कहलाएगा। देखते हैं, जब स्वरों का उच्चारण करते समय वायु मुंह एवं नाक से निकलती है तब वह अनुनासिक स्वर कहलाता है। लिपि में अनुनासिकता को इंगित करने के लिए चंद्र बिंदु लगा दिया जाता है। किसी भी वर्ण के ऊपर अगर आप चंद्र बिंदु लगा हुआ देख रहे हैं तो समझ सकते हैं वहां से कि क्या है, वो अनुनासिक स्वर है। क्लियर है? और निरनुनासिक की अगर मैं बात करूं तो जब स्वर का स्वर का उच्चारण करते समय वायु केवल मुंह से निकलती है तब वह निर्नुनासिक स्वर कहलाता है। क्लियर है? तो मैंने बेसिक डिफरेंस पहले ही बता दिया, अगर वायु मुख और नाक से दोनों से निकलती है तो अनुनासिक स्वर, और वायु केवल मुख से निकलती है तो वह क्या होगा, निर्नुनासिक स्वर। इसके बाद अगर मैं संयुक्त स्वर की बात करूं तो संयुक्त स्वर क्या क्या है, तो ऐसे स्वर जो दो स्वरों से मिलकर बनते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं ए की, ए किन से मिलकर बनता है, अ और ई से मिल, अ और ई के मिलने से बनता है ए। उसी प्रकार से अगर मैं ओ की बात करूं तो ओ मिलकर बनता है अ और उ से। उसी प्रकार अगर मैं ए की बात करूं तो अ मिलके बनता है, ए मिलके बनता है अ और ए से, है ना। आगे इस पर हम डिस्कस करेंगे, जब संधि पढ़ेंगे तो वहां पर इस पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो संयुक्त स्वर कौन कौन से हैं, ए है, ओ है, ए है और औ है, ध्यान रखिएगा ये संयुक्त स्वर है। यहां से भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया था। अब देखते हैं व्यंजन। वर्ण के दो दो भेद, दो भेद हैं, स्वर और व्यंजन, जिसमें हमने स्वर को पढ़ लिया और स्वर जब की सब स्वर की जब हमने परिभाषा पढ़ी थी तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि जब हम व्यंजन पढ़ेंगे तब आपको स्वर और व्यंजन में अंतर समझ में आ जाएगा। तो देखते हैं व्यंजन, ऐसे वर्ण जो स्वतंत्र रूप में नहीं होते हैं तथा जिनके उच्चारण के लिए स्वर की आवश्यकता होती है व्यंजन कहलाते हैं। मतलब स्वर और व्यंजन में बेसिक डिफरेंस यही है कि स्वर स्वतंत्र रूप में होते हैं जबकि व्यंजन स्वतंत्र रूप में नहीं होते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं देखिए क की, तो क क्या है, क एक व्यंजन है, है ना। अब अगर मैं क को तोड़ता हूं तो क किसमें टूटेगा, क और अ में, है ना। इस प्रकार से क में हलंत लग जाएगा और अ बाहर आ जाएगा। तो देखिए इस व्यंजन क की मुझे उच्चारण के लिए देखिए यहाँ पे किसकी आवश्यकता पड़ रही है, स्वर की आवश्यकता पड़ रही है अ की। लेकिन अ के अ के उच्चारण के लिए मुझे किसी अन्य स्वर या अन्य वर्ण की आवश्यकता नहीं पड़ रही है। क्लियर है? तो व्यंजन ऐसे वर्ण जो स्वतंत्र रूप में नहीं होते हैं जिनके उच्चारण के लिए हमको स्वर की आवश्यकता होती है। जैसे क की बात करूं, यहाँ पे ख की बात करूं तो ख में भी यहाँ पे अ लगा हुआ है। गा की बात करूं तो यहाँ पे गा में आ लगा हुआ है। लेकिन अ का अगर मुझे उच्चारण करना है तो अ के उच्चारण के लिए मुझे किसी अन्य वर्ण, अन्य वर्ण की आवश्यकता नहीं होगी, अ अपने आप में स्वतंत्र है।
तो वे वर्ण जो स्वतंत्र हैं वो क्या कहलाएंगे? स्वर कहलाएंगे। और वे वर्ण जो स्वतंत्र नहीं है वो क्या कहलाएंगे? व्यंजन कहलाएंगे। बस यही बेसिक डिफरेंस है और इसी अंतर को आपको याद रखना है। व्यंजन के अगर मैं वर्गीकरण की बात करूं तो इस पर हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। 25 स्पर्श व्यंजन है, अंतस्थ व्यंजन की संख्या 4 है और उष्म संघर्षी व्यंजन की संख्या है 4। तो इस प्रकार से व्यंजन 33 है, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद प्रयत्नों के आधार पर व्यंजन का वर्गीकरण, जिस प्रकार से हमने स्वर का वर्गीकरण किया उसी प्रकार से व्यंजन का भी वर्गीकरण किया गया है। और यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। आप अगर प्रीवियस ईयर का पेपर उठा के देखेंगे तो आपको वहां पर ये क्वेश्चंस मिल जाएंगे। स्वर तंत्री के श्वास के कंपन के आधार पर, श्वास के कंपन के आधार पर व्यंजन को बांटा गया है अघोष ध्वनि और सघोष या घोष ध्वनि। क्लियर है? ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से अघोष ध्वनि कौन सा है पहचानिए, निम्न में से सघोष ध्वनि कौन सा है पहचानिए। तो अघोष ध्वनि या सघोष या घोष दोनों एक ही, एक ही मतलब है, सघोष ध्वनि या कहा जाए या घोष ध्वनि कहा जाए। तो घोष, अघोष ध्वनि किसको कहेंगे? हर वर्ग का पहला एवं दूसरा व्यंजन। अब हर वर्ग का मतलब कौन से वर्ग का? तो जो हमने स्पर्श व्यंजन पढ़ा है, स्पर्श व्यंजन जिनकी संख्या कितनी है? 25 है। ये देखिए यहां से आप देख सकते हैं स्वर व्यंजन, स्पर्श व्यंजन आपको दिख रहे हैं। हर वर्ग का क्या कहा गया है? पहला और दूसरा वर्ण, मतलब ये जो क और ख वाला जो पार्ट है, ट वर्ग में च छ, ट वाले में ट ठ है ना, तो ये कंप्लीट जो पहला और दूसरा वर्ग है ये क्या कहलाएंगे? हमारे अघोष ध्वनि कहलाएंगे। और सघोष ध्वनि तो बाकी जो बच गए हैं 3 4 5, ये क्या कहलाएंगे? तो ये तीनों कहलाएंगे सघोष ध्वनि। यहीं से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे क्वेश्चन पूछा गया कि ड, ड कौन से प्रकार का ध्वनि है, अघोष की सघोष? देखिए अघोष है क्योंकि तीसरा चौथा और पांचवा क्या होगा? सघोष ध्वनि होगा। क्लियर है? तो किसी भी वर्ग का पहला और दूसरा व्यंजन क्या कहलाएगा? अघोष ध्वनि कहलाएगा। और किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा और पांचवा व्यंजन क्या कहलाएगा? सघोष या घोष ध्वनि कहलाएगा। वो इस 25 स्पर्श व्यंजन को आपको अच्छे से याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं स, स और स की बात करूं, जो उष्म संघर्षी व्यंजन है, ये तीनों भी अघोष ध्वनि में आएंगे। और केवल जो ह है और चार अंतस्थ व्यंजन य र ल व, ये भी किसमें आएंगे? सघोष में आएंगे। तो इनको आप अलग से याद रखिएगा, स, स और स तीनों अघोष में आएंगे और य र ल व और ह किसमें आएगा? सघोष में आएगा, सघोष या घोष में। क्लियर है? तो 25 स्पर्श व्यंजन को याद रखिए, पहला और दूसरा होगा अघोष, तीसरा चौथा पांचवा जो वर्ग का व्यंजन है वो क्या कहलाएगा? सघोष या घोष कहलाएगा। तो यही अघोष और स्वघोष में अंतर है।
इसके बाद देखते हैं, श्वास या प्राण के मात्रा के आधार पर भी व्यंजन को बांटा गया है, अल्प प्राण और महाप्राण। तो अल्प प्राण प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा व्यंजन। अब प्रत्येक वर्ग मतलब जो स्पर्श व्यंजन हमने पढ़ा है, उसमें पहला वर्ग, तीसरा वर्ग और पांचवा वर्ग। ये देखिए हमारे 25 स्पर्श व्यंजन है। प्रत्येक वर्ग का पहला वर्ग है ना, ये पहला वर्ग, ये तीसरा वर्ग और ये पांचवा वर्ग। क्लियर है? ये जो पहला वर्ग है और ये जो तीसरा वर्ग है ना, और ये जो पांचवा वर्ग है, ये क्या कहलाएँगे? अल्प प्राण कहलाएँगे। और जो बच गए हैं दूसरा वर्ग, ये दूसरा वर्ग है और ये चौथा वर्ग है, ये क्या कहलाएँगे? ये महाप्राण कहलाएँगे। तो अगर मैं पूछूँ ड या अगर मैं पूछूँ न न कौन से वर्ग का वर्ण है आ, कौन से वर्ग का व्यंजन है? क्लियर है? तो एक, तीन और पाँच क्या है? अल्प प्राण है। तो इसमें आ जाएगा ये अल्प प्राण में आ जाएगा। क्लियर है? तो प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण किसमें आएँगे? अल्प प्राण में। क, ग, च, ज, ये सब किसमें आ जाएँगे? अल्प प्राण में। इसके अलावा अंतस्थ व्यंजन जो है य, र, ल, वह अल्प प्राण में आएगा। सभी जो ग्यारह स्वर है वो भी अल्प प्राण में आएँगे और अनुस्वार भी इसी में आएगा, अल्प प्राण में ही आएगा। इसके अलावा अगर मैं महाप्राण की बात करूँ तो महाप्राण जो दूसरा और चौथा, दो चार ही महाप्राण है, ऐसा कोड बना के याद रख सकते हैं। दो चार ही महाप्राण है, जो बच गए एक तीन पांच, वो किसमें आ जाएँगे? अल्प प्राण में आ जाएँगे। तो प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण, अगर जैसे क, घ, छ, झ, ये सब किसमें आएँगे? महाप्राण में आएँगे। इसके अलावा जो ऊष्म संघर्षी व्यंजन है किसमें आएँगे? महाप्राण में आएँगे। इस ये आपको रटना पड़ेगा। और जो विसर्ग है अह, ये भी किसमें आएगा? महाप्राण में आएगा। क्लियर है? तो सघोष अघोष ध्वनि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है और अल्प प्राण महाप्राण यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। बेसिक आपको बनाना है 25 स्पर्श व्यंजन को, जहाँ से अल्प प्राण महाप्राण या सघोष और अघोष को आप क्या कर पाएँगे, वहाँ से आंसर ले पाएँगे। इसके अलावा हिंदी ध्वनियों का उच्चारण स्थान, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। उच्चारण स्थान अर्थात इस प्रकार से अगर आप मैप में देखेंगे तो जब हमारी कोई भी शब्द या कोई भी वर्ण हम बोलते हैं तो वायु हमारे मुख के अंदर से विभिन्न भागों से टकराते हुए बाहर आती है। जैसे ये कंठ से बाहर आती है, है ना, तालु से, मूर्धन्य से, नाक से, होंठ से, दांत से, है ना, इस प्रकार से अलग अलग भागों से टकराकर वायु बाहर निकलती है और इसी के आधार पर उच्चारण स्थान बनाया गया है। तो इसको आपको प्रैक्टिकल करके नहीं देखना है कि मेरे कुछ भी वर्ण अगर मैं बोल रहा हूँ तो वायु मुख से कहाँ से बाहर आ रही है। इसके लिए आपको एक कोड याद रखना है। उस कोड को आपने याद कर लिया तो ये वाला जो टॉपिक है, है ना, ये आपको आसानी से बन जाएगा, आसानी से याद हो जाएगा। ये टॉप, ये कोड क्या है? कताम दंतोष्ठ। एक कोड मैंने पहले बताया था कचट तप, और दूसरा कोड आपको याद रखना है कताम दंतोष्ठ। कचट तप और कताम दंतोष्ठ को आपको सीरीज में बस जमा देना है। ये कचट तप और देखिए कताम दंतोष्ठ, कताम के क से कंठव्य, ता से तालव्य, म से मूर्धन्य, दंत से दंतव्य और ओष्ठ से ओष्ठव्य। ये दंतोष्ठ में दंत और ओष्ठ ऐसा छुपा हुआ है, ओष्ठ से ओष्ठव्य और दंत से दंतव्य। क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा? तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ज ज कौन से वर्ग का वर्ण है या उसका उच्चारण स्थान क्या है? तो ज देखिए कौन, इसका उच्चारण स्थान क्या है? तालव्य। ऑप्शन में आपको क्या रहेगा? कंठव्य रहेगा, तालव्य रहेगा, मूर्धन्य रहेगा या ओष्ठव्य रहेगा, जो भी ऑप्शन में रहेगा। लेकिन ज हमेशा किसमें आएगा? तालव्य वर्ण में आएगा। क्लियर है? या तालव्य वाले वर्ग में आएगा। तो इस कोड को या इस सीरीज को आपको याद रखना है, कताम दंतोष्ठ और कचट तप। तो ये वाला टॉपिक जो आपका है या ये वाला जो, जो ये वाला जो स्लाइड है आपसे आसानी से बन जाएगा। क्लियर है? एक आप चाहे तो प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं ओष्ठव्य, है ना, ये जो ओष्ठव्य व्यंजन है या ओष्ठव्य वर्ण जो है, क्लियर है, इसको अगर मैं बोलूंगा तो हमारे जो होठ हैं वो आपस में पहले टच करेंगे, आपस में एक दूसरे को स्पर्श करेंगे, उसके बाद ही हम इस वर्ण को बोल पाएंगे। जैसे प, देखिए मैं जब प बोल रहा हूं तो मेरे दोनों होठ आपस में टच कर रहे हैं, बिना होठ टच करें टच करें मैं इन इस वर्ण को नहीं बोल पाऊंगा। प, फ, प, फ, म। क्लियर है? आप एक बार बोल के देख सकते हैं तो ओष्ठव्य व्यंजन को आप समझ जाएंगे। बाकी दंतव्य, मूर्धन्य, तालव्य और कंठव्य को आप जज नहीं कर पाएंगे, प्रैक्टिकल करके हमको नहीं देखना है। क्लियर है? कचट तप और कंताम दंतोष्ठ को आप आसानी से याद रखिए, ये वाला जो स्लाइड है आपसे आसानी से बन जाएगा। आगे हम एमसीक्यू भी सॉल्व करेंगे, बहुविकल्पी प्रश्न, तो आपको और क्लियर हो जाएगा ये टॉपिक। क्लियर है? तो इस प्रकार से वर्णमाला, ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ। इस वर्णमाला टॉपिक के अंतर्गत हमने वर्णमाला कंप्लीट बावन वर्णों को पढ़ा कि किस प्रकार से वर्णमाला बटा हुआ है। साथ ही हमने स्वर और व्यंजन वर्ण के जो दो भेद हैं उस पर हमने डिटेल में या विस्तृत चर्चा की उस पर, और इसके अलावा हमने वर्णों का उच्चारण स्थान इस टॉपिक को भी पढ़ा। क्लियर है? अब देखते हैं इस टॉपिक से संबंधित बहुविकल्पीय प्रश्न। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? भाषा की सबसे छोटी इकाई, ऑप्शन आपके सामने है शब्द, व्यंजन, स्वर और वर्ण। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण, ये हमने पढ़ा है। वर्णों से मिलकर बनता है शब्द, शब्द से मिलकर बनता है वाक्य और वाक्य से मिलकर बनता है भाषा। यहां से आप देख सकते हैं, देखिए भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण। वर्णों से मिलकर बनता है शब्द, शब्दों से मिलकर बनता है वाक्य और वाक्यों से मिलकर बनती है भाषा। क्लियर है? तो इस स्लाइड को आपने अच्छे से पढ़ा है, समझा है, तो आप आसानी से क्वेश्चन का आंसर ले लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला जो आज का हमारा टॉपिक है, शब्द समूह को, वर्णों के संकलन को, शब्द गणना को या वर्णों के व्यवस्थित समूह को।
तो वर्णमाला किसे कहेंगे? वर्णमाला हम कहेंगे वर्णों के व्यवस्थित समूह को। क्लियर है? ये भी हमने पढ़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कंठ धम ध्वनियाँ है ना? कंठ ध्वनि कौन सा है पूछ रहा है, अभी भी इस पर डिस्कस किया है हमने। कंठ ध्वनि ऑप्शन है क, ख, य, र, ज ज, य, ट और अण। क्लियर है? तो आपको मैंने जो कोड बताया था कचट तप और कंताम दंतोष्ट, उसको आप सीरीज में बैठा दीजिए, है ना। ये देखिए, ये वाला चार्ट आपको जो मिला हुआ है नोट्स में, उस पर आप देख सकते हैं कचट तप और कताम दंतोष्ट, है ना। कंठ ध्वनि कौन कौन से है? तो क, ख, ग, घ, अंगा। तो ऑप्शन में क्या है हमारे पास? क और ग, है ना। ये देखिए ऑप्शन हमारे पास सॉरी क्या है? क और ख। तो क और ख कौन सी ध्वनि होंगी? कंठव्य ध्वनि होंगी या सॉरी कंठव्य ध्वनि कौन कौन सी होंगी? क और ख होंगी। क्लियर है? क्योंकि हमने कचटतर और टाम दंतोष से इसको मिला के भी देख लिया है। तो कंठ ध्वनि कौन सी होंगी? क और ख। इसके बाद स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन सा है। मूर्धन्य व्यंजन तो क, च, ट और क, ता, म, मतलब तीसरा जो आपका सीरीज में जो आएगा वो आपका आंसर होगा, है ना। तो हमने एक चार्ट से फिर से मिला लेते हैं। ये देखिए क, क ताम जो मूर्धन्य तीसरा वर्ग का जो है, है ना, जो मूर्धन्य व्यंजन है या मूर्धन्य वर्ग में कौन कौन से आएंगे, तो ट वर्ग वाला जो वर्ण है वह मूर्धन्य व्यंजन के अंतर्गत आएगा, मूर्धन्य वर्ग के अंतर्गत आएगा। क्लियर है? तो यहां से आप आंसर ले सकते हैं। ग आएगा क्या? नहीं आएगा। ज और झ ये भी नहीं आएगा। ड और अढ़ा, ट वर्ग में ट ठ ड ढ अढ़ा ये आ रहा है, इसलिए सही आंसर क्या होगा? सी सही आंसर होगा। क्लियर है? तो बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कचटतर और कताम दंतोष को आप सीरीज वाइज जमा लीजिए, आंसर आपसे बन जाएगा। निम्न में से अल्प प्राण वर्ग वर्ण कौन सा है? अल्प प्राण के बारे में पूछ रहा है। तो अल्प प्राण और महाप्राण ये दो पार्ट हमने पढ़ा है व्यंजन के जो प्रकार हैं, है ना। और ऑप्शन आपके सामने है अ, आ, क, ग, ख, द, फ और भ। ठीक है, तो मैंने आपको जब ये पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि एक, तीन और पाँच, एक, तीन और पाँच है ना, जो स्पर्श व्यंजन के पहला वर्ग, तीसरा वर्ग और पांचवा वर्ग है, वो अल्प प्राण के अंतर्गत आते हैं। तो पहला वर्ग ऑप्शन से आप देख सकते हैं क, ग, ख, द और फ, भ, है ना। ये देखिए, ये जो हमको सीरीज मिला स्पर्श व्यंजन वाला, है ना, क और ग, ये पहला वर्ण, तीसरा वर्ण और पांचवा वर्ण, ये क्या है? अल्प प्राण है। तो क और ग ऑप्शन के हिसाब से मैच कर रहा है, बाकी ऑप्शंस को भी आप मिला सकते हैं, वो मैच नहीं करेगा। क्लियर है? तो इसलिए क और ग सही आंसर होगा।
तो पांचवे का सही आंसर होगा बी। बाकी ऑप्शन को भी आप मिला सकते हो, चार्ट के हिसाब से ये मैच नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से नासिक के व्यंजन कौन सा है? नासिक के व्यंजन ध्यान रखिएगा, जिसको उच्चारण करते समय हम हम नाक से बोलते हैं, वायु नाक से निकलती है। क्लियर है? तो स, इया, ग और ज। बोल के आप देखिए तो इया जब आप बोलेंगे तो इया बोलने से वायु हमारे नाक से भी निकलती है, इया। क्लियर है? इसलिए नासिक के व्यंजन कौन सा है? तो इया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? अयोगवाह वर्ण, इस पर भी हमने डिस्कस किया है, अ, आ, ई ई, उ उ या अम, आहा। तो जो तेरह स्वर हैं उसमें दो अयोगवाह वर्ण हमने पढ़ा था और वह है अम और आहा, इसलिए सेवेंथ का सही आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स स स और ह कौन से व्यंजन है? प्रकंपी, स्पर्शी, उष्म संघर्षी, स्पर्श संघर्षी। तो स स स और ह व्यंजन है उष्म संघर्षी, इसलिए नौवें का सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, च व्यंजन का उच्चारण कैसा है? च व्यंजन का उच्चारण अघोष है, सघोष है, मघोष या खघोष। तो नीचे के दो ऑप्शन तो हमने पढ़ा भी नहीं है, ऐसा कोई शब्द होता भी नहीं है। अघोष और सघोष हमको पहचानना है। क्लियर है? तो अघोष में कौन कौन से वर्ण आएंगे? पहला और दूसरा, और सघोष में दूसरा, तीसरा, पांचवा। च, छ, ज, झ, इ। च देखिए किसमें आ रहा है? पहले वर्ग में आ रहा है। ऑप्शन के हिसाब से भी हम समझ लेते हैं, है ना। यहां से आप देख सकते हैं, देखिए च, च किसमें आ रहा है? पहले वर्ग में आ रहा है। और पहला और दूसरा किसमें आएंगे? अघोष में आएंगे। दूसरा, तीसरा, पांचवा किसमें आएगा? सघोष में आएगा। तो च किसमें आएगा? अघोष में। इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा अघोष, क्योंकि च कौन से वर्ग के अंतर्गत आ रहा है? पहले वर्ग के अंतर्गत आ रहा है। तो आपको अगर वो चार्ट अच्छे से याद है और आपको ये पता है कि अघोष में एक, तीन, पांच को लेना है, तो आप आसानी से आंसर ले लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में कुल कितने व्यंजन हैं? तो फैक्चुअल क्वेश्चन, हिंदी में कुल तैंतीस व्यंजन है, ध्यान रखिएगा। पच्चीस स्पर्श व्यंजन, चार अंतस्थ और चार उष्म संघर्ष, इन तीनों को जोड़ेंगे तो टोटल तैंतीस व्यंजन होते हैं। जिन स्वरों को बोलने में कम समय लगता है वे होते हैं, जिनको बोलने में काफी कम समय लगता है वो कहलाते हैं ह्रस्व स्वर, क्लियर है, या लघु स्वर। घ व्यंजन का उच्चारण स्थान है, या घ व्यंजन का उच्चारण है, घ कहाँ से व्यंजन होता है, है ना, ये कौन से वर्ग में है वही पूछ रहा है। अल्प प्राण, महाप्राण, प्रयाग या प्रस्थान। क्लियर है? तो घ कौन से वर्ग में आएगा सबसे पहले तो आप ये पहचान लीजिए। तो ये कौन से वर्ग में आएगा? क वाले वर्ग में आएगा। क, ख, ग, ख, चौथा वर्ग में आएगा ये, है ना, क वर्ग के चौथे वर्ग में ये आएगा। और महाप्राण का मैंने आपको कोड बताया था, दो चार ही महाप्राण है। यहां से आप देख सकते हैं, देखिए घ, ये जो घ दिख रहा है ये क वर्ग का चौथा वर्ग में अंतर्गत एक वर्ण है घ।
तो क, ख, ग और घ, और दूसरा और चौथा ये दोनों कौन से वर्ग के अंतर्गत आएंगे? महाप्राण में आएंगे। पहला, तीसरा और पांचवा अल्पप्राण में आएंगे, इसलिए घ किसमें आएगा? महाप्राण में आएगा। इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी, महाप्राण। क्लियर है? तो सबसे पहले आप अल्पप्राण और महाप्राण को अच्छे से याद कर लीजिए कि इसके अंतर्गत कौन-कौन से वर्ग के वर्ण आएंगे। उसके बाद जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा स्पर्श व्यंजन के आधार पर आप आंसर आसानी से ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कैसा व्यंजन है? यह स्पर्श, अंतस्थ, उष्म और संयुक्त। तो य, र, ल, व ये चार वर्ण जो हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, इसलिए तेरहवें का सही आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पर्श वर्ण कितने हैं? स्पर्श वर्णों की संख्या, तो स्पर्श वर्णों की संख्या है 25, इसलिए सही आंसर होगा डी। क्लियर है? 25 स्पर्श व्यंजन जिसको हमने कचट तप इस प्रकार के कोड से याद रखा है। प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण हैं और पांच वर्ग, पांच, पांच वर्ग हैं और प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण है, तो पांच और पांच को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो 25। इस प्रकार से भी आप याद रख सकते हैं। जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों से मिलकर बनते हैं उसे क्या कहते हैं? व्यंजन समूह, व्यंजन गुच्छ, संयुक्त व्यंजन, वियुक्त व्यंजन। तो ऐसे व्यंजनों को हम कहते हैं संयुक्त व्यंजन। छ, त्र, ज्ञ और स्र, ये चार जो व्यंजन है इसको हम संयुक्त व्यंजन के नाम से जानते हैं और ये किनसे किनसे मिलकर बना है इसको भी हमने पढ़ा है। तो पंद्रहवें का सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन वर्णों का उच्चारण बिना किसी अवरोध के तथा बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है उन्हें क्या कहते हैं? ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करने के लिए हमें किसी दूसरे वर्ण की आवश्यकता नहीं होती है, ऐसे वर्णों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है वर्ण, अक्षर, स्वर या व्यंजन। तो सोलहवें का सही आंसर होगा स्वर। स्वर वर्णों को जब हम उच्चारित करते हैं तो किसी अन्य वर्ण की आवश्यकता हमको नहीं होती है, स्वर स्वतंत्र रूप में होते हैं, इसलिए सोलहवें का सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छ कैसा व्यंजन है? छ स्पर्श, अंतस्थ, उष्म और संयुक्त। तो छ कैसा व्यंजन है? तो इसका सही आंसर होगा डी, छ संयुक्त व्यंजन है जो क और स इन दो वर्णों से मिलकर बना है, इसलिए सत्रहवें का सही आंसर होगा डी। द का उच्चारण स्थान है द, तालु, कंठ, मूर्धा या दांत। क्लियर है? तो आपको उस चार्ट पे जाना पड़ेगा, आप उस चार्ट के माध्यम से याद कर सकते हैं या समझ सकते हैं।
ये देखिए द, है ना? द देखिए कौन से वर्ग के अंतर्गत आ रहा है तो त वर्ग के अंतर्गत आ रहा है। और इसमें अगर मैं कताम दंतोष्ठ को फिट करूं तो क ताम द, यहाँ पे क्या आएगा? दंतव्य। तो द किसके अंतर्गत आएगा? तो द किसके अंतर्गत आएगा? दंतव्य के अंतर्गत आएगा। तो द का उच्चारण स्थान है दांत। क्लियर है? इसलिए अट्ठारहवें का सही आंसर होगा डी। सारा चीज मैंने डिटेल में आपको पहले पढ़ा दिया है, अब आप सिर्फ और सिर्फ आपको फॉर्मेट में जमा के आंसर लेना है और कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ड का उच्चारण स्थान। फिर वही सेम क्वेश्चन पूछा गया है, ड का उच्चारण स्थान। ऑप्शन में है तालु, कंठ, मूर्धा और दांत। तो देखिए ड पहले आप खोल लीजिए, ड इस स्पर्श व्यंजन में चा, चार्ट में कहाँ पर है, तो देखिए ड यहाँ पर आपको दिख रहा है। और कताम दंतोष्ठ को अगर मैं जमाऊंगा तो ड किस में आ रहा है? मूर्धन्य के अंतर्गत आ रहा है। क्लियर है? इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी, मूर्धा या मूर्धन्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है प का उच्चारण स्थान है ओष्ठव्य, कंठव्य, मूर्ध, मूर्धन्य या मूर्धा या दांत। क्लियर है? तो फ जो है वो आखिरी वर्ग क च ट त प, प वाले वर्ग के अंतर्गत आता है। और प वाले वर्ग के अंतर्गत जो वर्ण है वो किसके अंदर आते हैं? ओष्ठव्य के अंतर्गत आते हैं। यहाँ से आप, यहाँ से आप देख सकते हैं, देखिए फ, फ जो है वो किसके अंतर्गत आएगा? ओष्ठव्य के अंतर्गत आएगा। इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? फ, सॉरी ओष्ठव्य है ना। तो बीसवें का सही आंसर होगा ए। ऑप्शन में जो भी जहां पर भी ऑप्शन रहेगा, अगर ओष्ठव्य बी में है, सी में है या डी में है, जहां पर भी रहेगा उसके हिसाब से आपको आंसर लेना है। तो फ का सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क वर्ग का व्यंजन है। क वर्ग का व्यंजन है ना, जो हमने चार्ट पच्चीस स्पर्श व्यंजन पढ़ा है उसके उस, उसी से यहाँ पे ये, ये वाला क्वेश्चन हमारा बनेगा। ग, ज, त और ब। तो क वर्ग के अंतर्गत हमने पांच वर्णों को पढ़ा है, क, ख, ग, घ, अंगा। तो देखिए क वर्ग में अंतर्गत कौन आ रहा है? ग आ रहा है, इसलिए इक्कीसवें का सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इया कैसा व्यंजन है? इया, इया अंतस्थ, संयुक्त, उष्म या नासिक्य। इया कैसा व्यंजन है? तो इया व्यंजन है, ध्यान रखिएगा नासिक्य व्यंजन, क्योंकि इसका उच्चारण करते समय हम नाक का प्रयोग करते हैं, इसलिए बाईसवें का सही आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऊ कैसा स्वर है? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, लघु स्वर या उच्च स्वर। क्लियर है? तो ऊ जो है वह है ह्रस्व स्वर। क्लियर है? ह्रस्व स्वर बोले या मूल स्वर बने, जिनकी संख्या कितनी है? चार है, अ, उ और री। क्लियर है? तो उ इसलिए आंसर होगा ए। छ मिलकर बना है, छ किन दिन से मिलकर बना है? क स से, क छ से, च छ से या च स से।
तो चौबीसवें का सही आंसर होगा ए। क्लियर है? अगर आप इंग्लिश कीबोर्ड में छ भी टाइप करते हो, किससे टाइप करते हैं? के एस एच। क्लियर है? तो वहां से भी आप जज कर सकते हैं क और एस एच से स, तो छ मिलकर बना है क और स से। ध्यान रखिएगा कि पहले वाले में हलंत रहेगा, ऑप्शन में बिना हलंत वाला भी ऑप्शन आपको दे सकता है, लेकिन उसको आपको आंसर नहीं लेना है। चौबीसवें का सही आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वर कहते हैं। ऑप्शन है स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को, भाषा की सबसे छोटी इकाई को, छह वर्णों से बने शब्दों को, इन सभी को। तो स्वर कहते हैं स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को, जो स्वतंत्र रूप में रहते हैं। पच्चीसवें का सही आंसर होगा ए। व्यंजन कहते हैं स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को, स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्णों को, विदेशी वर्णों को या इनमें से कोई नहीं। तो व्यंजन किसे कहेंगे? व्यंजन कहते हैं स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण को। तो छब्बीसवें का सही आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? अनुनासिक व्यंजन, अनुनासिक और निरुनासिक ये दो व्यंजनों के बारे में हमने पढ़ा है। वर्ग के प्रथमाक्षर, वर्ग के तृतीयाक्षर, वर्ग के चतुराक्षर या वर्ग के पंचमाक्षर। क्लियर है? अनुनासिक मतलब जिसका प्रयोग करते समय या जिस वर्ण को बोलते समय हम नाक से वायु बाहर निकालते हैं। क्लियर है? तो इसका सही आंसर होगा, ध्यान रखिएगा डी, वर्ग के पंचमाक्षर। इस चार्ट के अनुसार अगर मैं बात करूं तो ये स्पर्श व्यंजन में जो ये जो पांचवा वर्ण आपको दिख रहा है, अंगा, इया, अणा, न और म, इसका प्रयोग करते समय हमारे मुख और ना, नाक दोनों से वायु बाहर आती है और पंचमाक्षर को ही नासिक्य वर्ण के नाम से या नासिक्य व्यंजन के नाम से भी हम जानते हैं। ध्यान रखिएगा। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन में पूछा गया अनुनासिक व्यंजन, तो वर्ग के पंचमाक्षर जो अंतिम वर्ण है उसको हम अनुनासिक व्यंजन के अंतर्गत लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से संयुक्त स्वर है अ, उ, ए और ई। तो संयुक्त स्वर के बारे में भी हमने पढ़ा। ऑप्शन ट्वेंटी एट का आंसर होगा ए, जो अ और ई से मिलकर बनता है। ऐसे स्वर, ऐसे स्वर जो दो स्वरों से मिलकर बनते हैं उसे हम संयुक्त स्वर कहते हैं। और ये कौन कौन से हैं? तो ए है, ए है, ओ है और औ है, ये चार संयुक्त स्वर है। जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों से मिलकर बनते हैं उन्हें कहते हैं। दो या दो से अधिक व्यंजनों से मिलकर बनते हैं, व्यंजन समूह, व्यंजन गुच्छ, संयुक्त व्यंजन या वियुक्त व्यंजन। तो ऐसे व्यंजनों को हम कहते हैं संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजनों की संख्या है चार, छ, त्र, ज्ञ और स्र। एक या अनेक अक्षरों के मेल से जो सार्थक इकाई बनती है वह है। एक या अनेक अक्षरों के मेल से जो सार्थक इकाई बनती है, वर्ण, अक्षर, वाक्य या शब्द।
तो एक या एक से अधिक अक्षर बोले या वर्ण से मिलकर सार्थक इकाई मतलब जो भी अर्थ प्रकट करते हैं ये, है ना? वर्ण आपस में मिलकर क्या बनाते हैं? शब्द बनाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा डी। क्लियर है? वर्णों के मिल से क्या बनता है? शब्द बनता है। तो इसलिए तीसवें का सही आंसर होगा डी। तो इस वीडियो में हमने वर्णमाला को विस्तृत रूप से पढ़ा और उससे संबंधित कुछ बहुविकल्पी प्रश्नों को भी हमने हल किया। जो भी आपके डाउट्स हैं नीचे कमेंट बॉक्स पर आप कमेंट कर मुझसे पूछ सकते हैं। यह वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ। धन्यवाद।